दोस्तों नमस्कार, मैंने पिछले वीडियो में आपसे चर्चा किया था कि बरसाती जो मूली है उसको लगाने के बाद उसका देखभाल कैसे करना है, उसके उत्पादन लेने तक में जो भी खर्चा आता है, जो विधियां हैं, कार्य विधियां हैं, जो भी आपको सावधानियां रखनी है, जो भी खाद फर्टिलाइज़र यूज करना है, उसका मैंने पूरा डिटेल और उत्पादन के साथ साथ प्रॉफिट कितना मिलता है पूरा डिटेल मैंने उस वीडियो में बताया है। वो वीडियो आप जा कर के देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स उसमें मिला है। इस वीडियो में दोस्तों हम यही चर्चा करने वाले हैं कि जैसे आप मेरे पीछे देख सकते हैं जो पौधा है वो आप एकदम से छोटा-छोटा देख सकते हैं, वो अभी Germination होके अंकुरण होके निकला है। उसके बाद कैसे उसकी देखभाल करनी है यही चर्चा इस वीडियो में होने वाली है। जहाँ तक अब हम आपको पौधा दिखाएंगे, उसकी दूरी कितनी है, वो कितना मेंटेन करना है वो हम आपको दिखाएंगे, क्योंकि Germination के समय मतलब कि जब बुआई के समय जो हमने वीडियो बनाया था तो उसमें कुछ अच्छा से आपको समझ में नहीं आया होगा, दिख नहीं रहा होगा कि आखिर बीज कितनी कितनी दूरी पर गया था, कैसे मेड़ पर आपने बुआई किया था, मेड़ कुछ अच्छे समझ नहीं आ रहा होगा। तो आपको इस पर बहुत अच्छे समझ में आएगा, वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। दोस्तों अब सीधा हम पॉइंट पर आते हैं। ये देखते हैं कि मूली की जो बुआई हुई थी वो आप देख सकते हैं, ये बेड है हमारा, और चूंकि भारी बारिश हो गया था, भारी बारिश हो गया था बहुत ही अधिक, तो उसके कारण मिट्टी जो मेड़ से नीचे गिर गई है, आप देख सकते हैं एकदम से टाइट हो गई है मिट्टी, ये बहुत टाइट हो गई है। और यहाँ तो कोमल है, ये मेड़ की मिट्टी है और रेतीली मिट्टी है जो कि बहुत ही अच्छी मानी जाती है बलुई दोमट मिट्टी, मिट्टी इसके मूली के लिए, वो हल्की रेतीली मिट्टी, तो मिट्टी सही है। अब उसके बाद आप पौधा देखें तो पौधा आप एक एक पौधा देख सकते हैं, एक एक मतलब, और दूरी भी बराबर मेंटेन। कई सारे वीडियो मैंने देखा है या फिर कई सारे किसान भाई ऐसी बुआई की विधि बताते हैं कि एक चौड़ी बेड बना लो, उसमें ऐसी बुआई कर दो पालक पत्ती के जैसे। तो पालक के जैसे बुआई नहीं करना है, क्योंकि पालक का छोटा जड़ होता है, हम उसको पत्तियों के लिए खेती करते हैं, लेकिन मूली हम कंद के लिए और पत्तियों के लिए खेती करते हैं। तो इसमें आपको प्रॉपर दूरी मेंटेन करके रखना पड़ेगा। प्रॉपर दूरी मेंटेन करके रखना से मतलब ये है कि आप देख सकते हैं ये एक बेड है, ये एक बेड है, बेड से बेड की दूरी लगभग से लगभग यहाँ अगर मध्य से मध्य की बात करें तो डेढ़ फीट है, पौधे से पौधे की दूरी एक फीट है। अब एक बेड में एक पौधे से एक पौधे की दूरी लगभग से लगभग सात से आठ सेंटीमीटर है, आप देख सकते हैं। उसके बाद उसी बेड में एक किनारे से दूसरे किनारे की दूरी लगभग दस इंच, आप देख सकते हैं लगभग दस इंच है। तो इस प्रकार से आपको दूरी मेंटेन करके रखना है। वैसे भी बरसात की मूली है और इसका कंद अगर बात करें तो बहुत ही अच्छा कंद आपको देखने को मिलेगा अगर इस प्रकार से दूरी मेंटेन करके रखते हैं तब।
अब एक चीज़ और बात करनी है इसमें कि Germination के बाद, अंकुरण के बाद यह लगभग चार दिन का है, चार से पाँच दिन का, और इसमें ये पत्तियां आप देख सकते हैं, ये छोटी पत्ती है, ये वाली, ये निकलना स्टार्ट हो गया है। मेन पत्ती यही है, इसका कोई रोल नहीं है। इसका मतलब जब ये पत्ती निकल जाएगा तो ये अपना डाउन हो जाएगा, पीला हो जाएगा। मेन रोल ये जो पत्तियां निकल रही हैं इसकी है। तो जैसे Germination हो तो उसके बाद आपको यह देखना है कि ये पत्तियां आप देख सकते हैं, ये निकल रहा है। उसके बाद आपको यह देखना है कि कीट तो नहीं लग रहे हैं, हमारी पत्ती कट तो नहीं रही है, क्योंकि बरसात में बहुत अधिक कीट लगता है और वो आप देखेंगे तो काली काली कीट रखेंगी, और वो कीट हमारे पौधों में नहीं है, पौधा पूरा स्वस्थ है। तो हम आपको कीट को इमेज के माध्यम से दिखा रहे हैं, शायद पौधों में हो, आपको दिखा पाए तो नहीं है, मेरे को देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन फिर भी यहाँ कटा है पत्ता, आप ये देख सकते हैं पत्ती थोड़ी सी कटी हुई है। तो इसके इलाज के लिए आपको सिंपल साधारण सा कीटनाशक लेना है, कोई हैवी डोज नहीं डालना है, क्योंकि पत्ती छोटी है, पौधा छोटा है, मरने की समस्या आ जाएगी, कटने की समस्या आ जाएगी। ये आप देख सकते हैं फफूंद जनित रोग लग गया है इसमें, तो इसके लिए भी आप फफूंद नाशक डाल सकते हैं। ये इसमें लग गया है कीट, ये रस चूसक कीट लगा है, ये जो पत्तियों का रस पूरा चूस लिया है। तो इसके लिए आपको इमिडाक्लोप्रिड डाल देना है। इमिडाक्लोप्रिड लगभग लगभग पाँच से सात एम एल प्रति टंकी, इससे अधिक मत डालें। सत्रह परसेंट एस एल वाला जो होता है उसको पाँच से सात एम एल टंकी डालना है, इससे अधिक नहीं डालना है, क्योंकि पौधा बहुत छोटा है, पौधे पर बुरा असर देखने को मिल सकता है। इसके बाद हल्का यूरिया के स्प्रे घोल बना करके कर दें टंकी में, जिससे जो पौधा है वह अपना जो पोषक तत्व है वह ऊपर से ले सके और अच्छे से ग्रो करे। क्योंकि बरसात में अगर अच्छे से ग्रो जल्दी से कर जाएगा तो बारिश में ज़्यादा सड़न की समस्या नहीं आएगी। छोटे पौधे अगर हैवी बारिश हो गई तो इसकी पिटाई हो जाती है और यह दब जाता है, टूट जाता है। तो यह ध्यान आपको ज़रूर रखना है। बाकी आप मूली देख सकते हैं, और मूली में यही विशेष सावधानी है जो कि बरसात के सीज़न में अंकुरण के बाद करना है। और अंकुरण के बाद जब मूली दस दिन पंद्रह दिन का हो जाएगा तब क्या-क्या करना है उसका वीडियो हम अलग से लेकर के आएंगे। फिलहाल आपको यह बताना है कि ये वीडियो आपको कैसी लगी, हमारी जानकारी कैसी लगी। जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अन्य किसान भाइयों तक share करें, और हमारे चैनल में अगर नए हो तो subscribe करना ना भूलें। और वह वीडियो भी जा कर के देखें जो हमने डाला है, जिसमें पूरा डिटेल लग-, बताया है। लगभग लगभग पंद्रह मिनट का वीडियो है। उसमें muli ki किस्म से लेकर के, खरीदारी से लेकर के, खेत की तैयारी से लेकर के, बेड निर्माण, मूली की बुआई कैसे करनी है, कितना दूरी मेंटेन करना है, फिर एक पूरा विश्लेषण की आपको टोटल कितना खर्चा आता है प्रति एकड़, लगभग चालीस हज़ार का खर्चा हमने बताया था।
फिर उसमें कितना आपको आमदनी होगा, कितने दिन में होगा और कितनी जो खर्चा के काट के कितनी कमाई होगी, वह पूरा विश्लेषण आपको बताया गया है, आप जा कर के देख सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।